बगवान ने लच्मड से का लच्मड तुम भी बेर खालो जो हम खाएंगे वो तुम खालो लच्मड जी के दिल में एक इरस्या भरी है क्या लच्मड के दिल में इरस्या भरी है कि भाईया जहां देखो तहां खा लेते हैं और इस जाद के पारशन के बेर हम नहीं खाएंगे ये बेर हम नहीं खाएंगे लचमड जी ने बेर नहीं खाया लचमड जी वो बेर पीछे से भगवान को धोखा दे करके बेर फेंक देते हैं लिकिन भगवान सब जान गए कि लचमड तुम हमारे भक्त का आप मान कर रहे हो लिकिन जाओ भगवान ने स्राब दे दिया भगवान ने स्राब दे दिया लचमड तुम्हें इसका बदला लेना पड़ेगा और इन बेरों की चुकावती या तो तुम बेर लिये न होते तु पेकना ही यह सबसे बड़ी असंभवता हो गई। कहते हैं बेर फेकने कारण बन गया लचमर के सकती लगना, अगर बेर ना फेकते तो लचमर के सकती मेगनात नहीं मार पाता। यह हो गई पहले कारण बच्चों के जब बुखार होता है तो देखा होगा लड़ीका दवा नाई पी थी तो जब दवा नाई पी हैं तो अम्मा लोगे कहें ही आउच्छा तुमका प्याड़ा दी अब लड़ीका ने कहा पकल लिया आग जने अब जब तम मुणा पकल लिया पी हो तो नागम पी हो बच्चों के दिल में जैसे शिच्छा मां भर देगी बालक वैसी ही शिच्छा पर उतर जाता भईया लोग माता हैं बेने बड़ी होसिया रहे होती डाक्टर अब देखा है एक लड़के को टेबिलेट दिया डाक्टर साहिम ने अब लड़ी का टेबिलेट खाई नहीं तो माता ने सुचा एक दिमाग लगाया ये प्याडा में वाट टेबिलेट बंद कर दिया जब टेबिलेट बंद कर दिया अब एक पहले घटना घट चु लेकिन अत्ता संखा भईया हिसाबय किता बज़ खायो इमा के रिए निकाड़ रही निकाड़ा रही अब लड़ी का थोड़ी देर बाद माता लग गई कामेम, जब लग गई कामेम, अब कुछ देर पाद पूछिन भईया, वो प्याणा देरान खाले हो, कहने हमा हम सब खाले हैं प्याणा, कहने सही बाद, सब खाले हैं, सही बाद, हाँ, लेकिन अब पुछती का प्याणा थो फिर पूचिन भाईया उमर राखे तो नहीं रहो हां राखे न कुछ नहीं रहा है लेकिन विया निकाट डारे रहा है बता तो बच्चे के दिमाग में ये दिमाग लगा रहा है कि प्याणों विया हो थे तो बड़ी बिशित्रबाद जैसी सिच्छा डालोगे बालक में भगवान ने लच्मड के उपर सक्ति लगाया था जब मेगनात ने मारा बाण लच्मड धणा साही हो गए रोने लगे भगवान रोने लगे अजब भगवान रो रहे हैं लच्मड से कह रहे हैं लच्मड भईया उटकर के बैठ और रोतों हैं लच्मड से कहते हैं भईया उटकर बैठ जाओ मेरी बात मानो